प्रतियोगिता का आयोजन किया गया 14 अगस्त को सुरू हुई इस प्रतियोगिता का समापान 21 अगस्त को किया जाएगा इस कॉंपिडिशन में प्रतियों से निसाने बाज हिस्सा ले रहे हैं माना इस्तित सुटिव रेंज में आयोजित इस प्रतियोगिता में अब तक करीब 2500 से अधिक निसाने बाजों ने अपनी कला का प्रदसन किया है संग के सच्चिव के मताविक यह 17 राजिस्तरी कंपिडिशन है जिसका आयोजन किया गया है उन्होंने बताया कि इसमें सामिल होनी के लिए अब तक प्रदेश के कर जिलों से निसाने बाज राजधानी पहुच कर इसमें हिस्सा ले चुके है उन्हेंने कहा कि यहां से विजिता होने वाले आगे नेशनल में भी हिस्सा लेंगे वहीं जिंदल इस्टिल की अगर से बताया गया कि निशानेवाजों को प्रेजित करने इस तरह की प्रतियोगिता का आईजित किया जाता है कमपनी के अधिकारे के वताविक प्रतियोगिता के पहले दो चरोड़ों में ट्रेनिंग प्रोग्राम भी आईजित किया गया थे चतिवर प्रदेश राइफल असोसीशिन की तरफ से 14 अगस्त से सत्रमी राजिस्तरी निशानेवाजी प्रतियोगिता का आईजिन शुरू किया गया था इस प्रतियोगिता में 25 मीटर, 50 मीटर, 10 मीटर के अलग-अलग इवेंट्स हम ने रखे हुए है और इसके अलावा रायपूर, बिलासपूर, दुर्ग, राजनान गाओं, बेमेत्रा, बालोद, धमतरी, अंबिकपूर, और कोरिया, बैकुनपूर कोरिया और ये जश्पूर, यहां के शूटर, रायगड, यहां इतने जिलों के शूटर सभी तक हमने देखे हैं, यहां प कल तक 242 खिलाडी आयते हैं, जिंदल स्टील इसमें स्पॉंसर्शिप ही कर रहा है, इसको सीपी आरे हर साल करवाता है, बलकि साल में दो बार हम लोग एक बार प्रैक्टिस सेशिन भी रखते हैं, और हर साल यहां से जो चैनित खिलाडी होते हैं, वो मावलंकर में जाते है जो स्टेट लेवल होता है, उसके बाद फिर यह मावलंकर से नैशनल खेलने जाते हैं, और नवीन जिंदल जी का हमारे चेर्मन साब का यह एक बेसिक मोटिव है कि खिलाडियों को जतना बढ़ाया जा सके, उसमें यह बहुत अच्छी भूमिका निभाता है, थैंक यू झाल